Good afternoon everyone, आप सभी का स्वागत है कंपटीशन Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं current affairs on a weekly basis. कल हमने किया था छत्तीसगढ़ के current affairs को पहले सब्जेक्टिव डील, उसके बाद में उनका एमसीक्यू सॉल्व। आज हमारे लिए बात है नेशनल और इंटरनेशनल current affairs डे, यानी कि जून के दूसरे हफ्ते में हमारे लिए राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो भी समसामयिकी हुई होंगी उनको हम सबसे पहले आज डील करने वाले हैं किस पर, सब्जेक्टिव वे में, और फिर कल हम इसी के ऊपर बेस करके आपके लिए एमसीक्यू सीरीज लेकर के आएंगे। हमारे साथ कंटिन्यूअसली आप लोग बने रहेंगे और अपनी current affairs की जर्नी में एक्सेल करेंगे। शुरू करने से पहले आप सभी जो भी लोक सेवा आयोग की परीक्षा की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक खुशखबरी हम लेकर के आ रहे हैं। आप लोगों के लिए एक इंटीग्रेटेड टेस्ट सीरीज लॉन्च कर रहा है हमारा कंपटीशन Community, यानी कि प्री प्लस Mains दोनों को एक साथ टारगेट करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, ये आपका टेस्ट सीरीज लॉन्च कर रहे हैं। यानी कि प्रीलिम्स और Mains दोनों को ही आप टारगेट कर पाएंगे एक ही टेस्ट सीरीज के माध्यम से। और ये जो टेस्ट सीरीज है ये शुरू हो रही है आपके 30 जून 2024 से, यानी कि इस महीने की 30 तारीख से हमारा क्या शुरू हो रहा है, ये टेस्ट सीरीज शुरू हो रहा है जो दोनों को एक साथ टारगेट करेगा। कैसे, Mains और प्रीलिम्स को। और इसमें आपको फिलहाल जो लोग आगामी 10-12 दिनों के अंदर अंदर इसका क्या करते हैं, एनरोल करते हैं, उनको अप टू 60% का क्या मिलेगा, डिस्काउंट भी यहाँ पर मिलेगा, है ना। अब ये टेस्ट सीरीज कैसा है इसको देख लेते हैं। इसमें हमारे पास कुल मिलाकर के 85 टेस्ट होने वाले हैं, यानी कि 85 टेस्ट इसमें होने वाले हैं, जिसमें से 55 जो टेस्ट होंगे वो होंगे प्रीलिम्स को डेडिकेटेड, और जो आपके 30 टेस्ट बचे हुए हैं वो होंगे आपके Mains के Mains को डेडिकेटेड। अब ये टेस्ट ऐसे होने वाले हैं कि एक ही दिन में आपका एक ही सिलेबस का प्रीलिम्स और Mains दोनों का टेस्ट लिया जाएगा। मतलब अगर आप किसी टॉपिक को पढ़ रहे हैं तो आपको वहां से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सॉल्व करना भी आना चाहिए, और वहीं से ही आपको क्या आना चाहिए, कैसे 2, 4, 8 और 10, 15 नंबर के जो क्वेश्चंस हैं उनको कैसे सॉल्व करना है, है ना। इसलिए यहाँ पर क्या किया जा रहा है, ये इंटीग्रेटेड अप्रोच में ये टेस्ट सीरीज आप लोगों के लिए लॉन्च की जा रही है। तो ये जो 30 जून से शुरू होने वाले हैं, इसमें टोटल टेस्ट कितने होंगे हमारे पास, 85 होंगे। 55 जो होंगे वो टेस्ट किसके लिए होंगे, प्रीलिम्स के लिए डेडिकेटेड, और 30 टेस्ट होंगे किसके लिए, Mains के लिए डेडिकेटेड। कब से कब तक, 30 जून से लेकर के 15 जनवरी तक एक लॉन्ग टर्म क्या है, ये टेस्ट सीरीज है। मतलब आप लोग इस टेस्ट सीरीज से जुड़ करके अपनी तैयारी को ऑप्टिमम लेवल पर ले जा सकते हैं। इसके बाद में जो Mains का टेस्ट सीरीज है ये 30 जून से, मतलब एक साथ ही शुरू होकर के कब खत्म हो जाएगा, ये 10 नवंबर 2024 को, यानी कि दोनों ही आप लोगों के लिए क्या है, लॉन्ग टर्म टेस्ट सीरीज के रूप में आप लोगों को देखने मिलेंगे। अब यहाँ पर कुछ फीचर्स हैं हमारे पास में, उन फीचर्स को हम देख लेते हैं। सबसे पहले इस टेस्ट में हमको और क्या-क्या देखने को मिलेगा। एक तो ये बाईलिंगुअली होने वाले हैं टेस्ट, है ना, यानी कि हिंदी में भी और इंग्लिश में भी होंगे। साथ में आपको टेस्ट के बाद में इनका एक्सप्लेन्ड क्या मिलेगा, मॉडल आंसर मिलेगा। केवल मॉडल आंसर नहीं मिलेगा बल्कि आप लोगों को उसका एक पूरा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन वीडियो भी मिलेंगे या फिर आप लोगों को सेमिनार कराया जाएगा। इसके बाद में रिजल्ट्स बिल्कुल टाइम टू टाइम घोषित किए जाएंगे। हमारी जो एक्सपर्ट्स की टीम है उनके द्वारा ये क्या किया जा रहा है, एमसीक्यू सीरीज या फिर बोला जाए टेस्ट सीरीज को लॉन्च किया जा रहा है, ताकि आप लोगों को अपनी परीक्षा में ज्यादा से ज्यादा सफलता का क्या कर सके हम लोग, एक सफलता के लिए हम ज्यादा से ज्यादा मेहनत कर सकें। इसके बाद में हमारे पास 24 hours gateway for doubt solving है, मतलब आप 24 घंटे में कभी भी 24/7 हमसे क्या पूछ सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं इस टेस्ट सीरीज से संबंधित, है ना। और प्रूवन एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच है, मतलब हमने पूरी की पूरी कोशिश की है कि इसे एग्जाम जो हमारा पीएससी कंडक्ट कराता है, है ना, उसके उससे बिल्कुल ओरिएंट करके हम इसे इसकी तैयारी करवाएं। और साथ ही ये क्या कर देगा, आपको पूरी तरह से कंप्लीट सिलेबस का कवरेज कराएगा, ठीक है। तो ये हमारे लिए क्या है, इंटीग्रेटेड अप्रोच पर एक क्या लॉन्च कर रहे हैं हम, टेस्ट सीरीज लॉन्च कर रहे हैं। कब से लॉन्च हो रही है ये, 30 जून 2024 से शुरू होने वाला है। प्रीलिम्स के जो टेस्ट हैं वो कितने होंगे, कुल मिलाकर के 55 टेस्ट होंगे। कब तक होंगे, 30 जून से 15 जनवरी तक। और वहीं जो Mains के टेस्ट होंगे जो साथ साथ में ही चलते जाएंगे, 30 जून से लेकर के 10 नवंबर तक में इसको क्या किया जाएगा, आपके पूरे सिलेबस को कवर करके यहाँ पर टेस्ट सीरीज खत्म कराई जाएगी। लेकिन क्योंकि आप लोगों का जो प्रीलिम्स का एग्जाम होता है वो फरवरी में होता है, इसलिए जो हमारा प्रीलिम्स का टेस्ट है वो एक्सटेंड करके कहाँ तक जाएगा, वो पूरा 15 जनवरी तक जाएगा, ठीक है। और ये कुछ इसके स्पेशल फीचर्स हैं हमारे टेस्ट सीरीज के। Integrated syllabus for prelims and mains. इसके बाद में test series will help you to prepare both for the examination, both of the examinations at the same time, जिससे आप लोगों का क्या होगा, टाइम काफी बचेगा, एनर्जी बचेगी, वो सारे को आप किस में लगा पाएंगे, अपनी स्टडीज में लगा पाएंगे। ये और ये हमारे कुछ स्टूडेंट्स के टेस्टिमोनी हैं, ठीक है। तो ज्यादा से ज्यादा आप लोग इस अपने टेस्ट सीरीज में एनरोल करने की कोशिश करेंगे। जिनको भी ज्यादा इंफॉर्मेशन चाहिए होगा इसके बारे में, वो सभी हमारे बिलासपुर, दुर्ग, रायपुर, राजनांदगांव ब्रांच में क्या कर सकते हैं, वॉक इन करके यहाँ पर आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, या फिर स्क्रीन पर नंबर दिए गए जो रहेंगे उस पर आप कांटेक्ट करके क्या कर सकते हैं, इसके बारे में ज़्यादा इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और अपने आप को एनरोल कर सकते हैं, ठीक है।
चलिए आइए अब शुरू करते हैं हमारा current affairs, यानी कि जो जून के दूसरे हफ्ते में हमारे लिए current affairs इंपॉर्टेंट रही हैं उनको हम डील करेंगे। हम जो फॉर्मेट यूज़ कर रहे हैं उसी फॉर्मेट का यूज़ करते हुए हम क्या करेंगे, आज के वीडियो को कवर करेंगे। यानी कि हम सबसे पहले देखेंगे इस हफ्ते क्या-क्या हमारे लिए महत्वपूर्ण होने वाली हैं चीज़ें। तो पहला है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का गठन कर दिया गया है भारत में, यानी कि भारत में मंत्री परिषद। दूसरा है हमारे पास में एक सैटेलाइट मिशन जिसको हम बोल रहे हैं क्या, तृष्णा। तीसरा आपके पास में जी एन एस एस नामक कोई एक चीज है जिसको हम अभी आगे देखेंगे कि ये आखिर जी एन एस एस क्या है। ये ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है। फास्ट टैग्स जो है आपका वर्तमान में इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन का जो पद्धति है फास्ट टैग्स, उनको रिप्लेस करने के लिए क्या आने वाला है, जी एन एस एस आने वाला है। इसके बाद में हम देखेंगे ब्रिक्स के बारे में। इसके बाद में हम देखेंगे जो जी सेवन है उसका पचासवीं वर्षगांठ मनाई जा रही है, या फिर जी सेवन का क्या मनाया जा रहा है, फिफ्टियथ बर्थ एनिवर्सरी मनाया जा रहा है, उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। इसके बाद में हम देखते हैं कुछ हमारे पास में ऐसे व्यक्ति हैं जो लोग इस बार क्या बने हुए हैं, चर्चित रहे हैं या फिर न्यूज में बने रहे हैं। जैसे कि एक है आपका ज़ारा सतावरी, दूसरे हैं आपके लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी, तीसरी है आपके पास में अनामिका बी राजीव, चौथे हैं विलियम एंडर्स, पांचवें हैं गुल, गुलवीर सिंह और छठवीं हैं रामोजी राव। ये सभी वो व्यक्ति हैं जो किसी न किसी कारण से हमारे न्यूज में बने हुए हैं। इसके बाद में हमारे पास में आ जाएगा स्पोर्ट्स संबंधित हमारे कुछ बहुत महत्वपूर्ण क्या है, समसामयिकी है जिनको हमको डील करना जरूरी है। एक है आपके पास में फ्रेंच ओपन, दूसरा है ICC player of the month, मई 2024 के ICC player of the month घोषित किए गए हैं, उनको हम देखेंगे। फिर हमारे पास में एटीपी यानी कि एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल्स का 100 चैलेंजर टूर्नामेंट हुआ, उसके बारे में हम देखेंगे। इसके बाद में 200 मीटर फ्री स्टाइल स्विमिंग में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है, उसके बारे में देखेंगे। और फाइनली हम देखेंगे किसके बारे में, स्टॉप क्लॉक पेनल्टी के माध्यम से पेनल्टी मिलने वाला पहला देश बन गया है कौन, अमेरिका, है ना। तो ये सभी को हम लोग देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं इस हफ्ते हमारे लिए current affairs में क्या इंपॉर्टेंट रहा है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, है ना। तो सबसे पहला हमारे लिए जो है वो है आपका भारतीय मंत्री परिषद। A total of 72 ministers were sworn in by President of India, including the Prime Minister. मतलब हाल ही में आपके राष्ट्र के, हमारे भारत राष्ट्र के प्रधानमंत्री के साथ में इकहत्तर मंत्रियों ने क्या किया, अपना शपथ लिया है। तो टोटल कितने हो गए ये, बहत्तर मंत्रियों ने क्या ले लिया है, शपथ ले लिया है। और इनको शपथ दिलाने वाले कौन है, प्रेसिडेंट हैं, हमारे देश के राष्ट्रपति है, है ना। तो इनके बारे में हमको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देखनी जरूरी है। ये जो आपके बहत्तर मिनिस्टर्स हैं इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर, इनमें तीस जो हैं ये कैबिनेट मंत्री हैं, पांच जो हैं ये आपके स्वतंत्र प्रभार वाले राज्य मंत्री हैं और छत्तीस थर्टी सिक्स आपके राज्य मंत्री हैं, है ना। तो ये आंकड़ा आप लोग याद रखेंगे। तीस क्या है आपके कैबिनेट मिनिस्टर्स, फिर पांच आपके पास में कौन है, स्टेट मिनिस्टर्स, लेकिन कैसे, इंडिपेंडेंट चार्ज वाले, यानी कि स्वतंत्र प्रभार वाले, और छत्तीस क्या है आपके पास में, राज्य मंत्री हैं। इन छत्तीस राज्य मंत्रियों में से एक हमारे छत्तीसगढ़ के बिलासपुर के तोखन साहू जी भी हैं, है ना। तो हमारे पास क्या हो गए, तीस कैबिनेट मंत्री, पांच राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार वाले और छत्तीस क्या हो गए, राज्य मंत्री हो गए, ठीक है। इसके बाद में हमको देखना है कौन कौन सी पार्टी से, क्योंकि इस बार भारतीय जनता पार्टी को क्या नहीं मिली है, बहुमत नहीं मिली है, इसलिए यहाँ पर हमें एक गठबंधन की सरकार देखने मिल रही है। कौन सी, एनडीए, है ना। तो गठबंधन की सरकार में कौन से पार्टी से कितने मंत्री हैं ये भी हम देख लेते हैं, या एटलीस्ट जो महत्वपूर्ण है उनको देख लेंगे। जो भारतीय जनता पार्टी है इसने कुल मिलाकर के दो सौ चालीस सीटें जीते हैं और इनके जो कुल मिलाकर के मंत्रिमंडल है, अभी वर्तमान का मंत्री परिषद है बहत्तर लोगों का, उनमें से इकसठ मंत्री किसको मिलाकर के, प्रधानमंत्री के साथ में इकसठ मंत्री जो है वो किसके आ जाएंगे, भारतीय जनता पार्टी के आ जाएंगे। दूसरी जो सबसे बड़ी पार्टी है इनके एनडीए कोalition में, एनडीए जो गठबंधन है उसमें दूसरी जो सबसे बड़ी पार्टी है वो है टीडीपी या फिर तेलुगु देशम पार्टी, और इन्होंने कुल मिलाकर कितनी सीट्स जीती है, सोलह सीट्स जीती है, और इनके कितने मंत्री हो जाएंगे यहाँ पर, दो मंत्री को क्या किया गया है, मंत्री परिषद में शामिल किया गया है। और तीसरे हमारे पास में जो है वो है आपका जनता दल यूनाइटेड, जदयू जिसे कहा जाता है, इसने कितनी सीट जीती है, बारह सीट जीती है, और इनको भी, इनके भी कितने मंत्रियों को शामिल किया गया है मंत्री परिषद में, दो मंत्रियों को शामिल किया गया है। तो अगर हम कुल मिलाकर के बात करें तो एनडीए में भाजपा को छोड़ करके अन्य जो पार्टियां हैं, क्षेत्रीय पार्टियां, वो टोटल कितनी है, वो टोटल पंद्रह पार्टियां हैं। उन्होंने कुल मिलाकर के कितनी सीट जीती है, तिरपन सीट्स का साथ दे रही है वो भाजपा का, और उन तिरपन सीट्स में से कितने मंत्रियों को अपना आपका जो एनडीए कोएलिशन है उसमें जगह दी गई है, तो ये आपके कितने हो जाएंगे, ग्यारह मंत्रियों को सीट दी गई है। इसके बाद में हमारे पास में एवरेज जो एज है, मतलब औसत आयु जो है किसकी, मंत्री परिषद की, वो कितनी हो जाएगी, उनसठ वर्ष, फिफ्टी नाइन ईयर्स की क्या हो जाएगी हमारा औसत आयु हो जाएगा हमारा मंत्री परिषद की। और हमारे पास में कुल मिलाकर के इक्यावन मिनिस्टर्स को बनाया जा सकता है। मतलब अभी हमारे पास कितने मंत्री बन गए हैं, बहत्तर, लेकिन टोटल में कितने बनाए जा सकते हैं, इक्यावन बनाए जा सकते हैं। इसका मतलब क्या है, अभी नौ मंत्रियों की क्या हो सकती है, नियुक्ति और की जा सकती है। Nine ministers can be made, है ना, अभी नौ और मंत्री बनाए जा सकते हैं। ये कैसे निर्धारण होता है कि कितने मंत्री होंगे या कितने मंत्री नहीं होंगे, आगे देखते हैं, ठीक है। तो ये सभी हमारे पास में क्या हो जाता है, ये वो डेटा हो जाते हैं जो मंत्री परिषद में हमारे एनडीए और उससे सहयोगी जो पार्टीज हैं उससे हो जाती है। अब अगर हम देखें कैबिनेट के हिसाब से या जो अलग अलग मंत्रियों के क्या होते हैं रैंक होते हैं, उसके हिसाब से कौन सी पार्टी को कितना मिला है, तो ये हम लोग देख लेते हैं। जो कैबिनेट मंत्री हैं उसमें टोटल मिलाकर के कितने मंत्री हैं, टोटल कैबिनेट मंत्री तीस हैं, जिसमें से पच्चीस भाजपा के हैं और जो पांच हैं वो सहयोगी दलों के मिले हैं, ठीक है। इसके बाद में हमारे पास में <clears throat> जो आपके राज्य मंत्री हैं स्वतंत्र प्रभार वाले, वो कुल मिलाकर के कितने हैं, पांच हैं, जिनमें से तीन भाजपा के हैं और दो सहयोगी दलों के हैं। उसके बाद में जो राज्य मंत्री हैं, स्टेट मिनिस्टर्स हैं, वो कुल मिलाकर के कितने हैं, छत्तीस हैं, जिसमें से बत्तीस भाजपा के हैं और चार किसके हैं, सहयोगी दलों के हैं। ये सब हमारे लिए डेटा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी ही हुआ है चुनाव, एटलीस्ट आपके छह महीने से एक साल तक ये सारे डेटा आप लोगों के एग्जाम में घूम फिर करके आप लोगों से टकराते जाएंगे। और क्योंकि गठबंधन की सरकार है, भाजपा के साथ साथ उसके जो सहयोगी दल हैं उन्हों उनको भी क्या किया गया है, कैबिनेट में भी शामिल किया गया है, फिर राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार भी उनको दिया गया है और राज्य मंत्री भी बनाया गया है। तो ये सारे डेटा आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एक चीज यहाँ से और इंपॉर्टेंट हो जाती है, ये जो पांच लोग हैं जो भाजपा के ना होकर भी किसमें हैं, कैबिनेट मिनिस्टर में हैं, इनके नाम और इनके पोर्टफोलियो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मतलब ये कौन-कौन से मंत्री हैं और इनको कौन-कौन सा विभाग दिया गया है, ये दोनों चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोगों का ये होमवर्क रहेगा कि ये पांच जो लोग हैं इनको खोज करके आप निकालेंगे और हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे कि ये कौन पांच ऐसे लोग हैं जो भाजपा में ना होते हुए भी इन्हें क्या दिया गया है, कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया है। अब हम कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन देख लेते हैं, क्योंकि हमारा हाल ही में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का गठन किया गया है तो उनसे संबंधित हम कुछ संवैधानिक प्रावधान देख लेते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद कौन से, चौहत्तर, आर्टिकल 74 में बताया गया है किसके बारे में, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बारे में, यानी कि मंत्री परिषद के बारे में। और इसमें क्या बोला गया है, there shall be a minister, there shall be a council of ministers with prime minister at the head and to aid and advise the president who in the exercise of his function shall act according to the advice rendered. मतलब राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में एक मंत्री परिषद होगी। तो ये मंत्री परिषद कौन से अनुच्छेद में बताया जा रहा है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर में बताया जा रहा है, जो अपने कार्यों के निष्पादन में इसी सलाह के अनुसार कार्य करेगा। किसके बारे में बोला जा रहा है? राष्ट्रपति के सलाह के बारे में बोला जा रहा है, मतलब राष्ट्रपति के कार्य के बारे में बोला जा रहा है। इसके बाद इसी चौहत्तरवें आपके अनुच्छेद में और क्या बोला जा रहा है? The president may require the council of minister to reconsider such advice. मतलब जो राष्ट्रपति है उसे क्या करना है? मंत्री परिषद की सलाह के अनुसार ही काम करना है। मतलब वह बाध्य है कि वह मंत्री परिषद की बात को मान करके ही अपना कार्य करे। लेकिन वो क्या कर सकता है? एक बार उन्हें अपना जो भी उन्होंने एडवाइस दिया है उसको रिकंसिडर करने के लिए, पुनर्विचार करने के लिए बोल सकता है। लेकिन however the president is bound to act in accordance with the advice tendered after such reconsideration. मतलब अगर उसने क्या किया है, राष्ट्रपति ने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को बोला है आप अपना जो भी एडवाइस किए हैं उसको पुनर्विचार कीजिए, और पुनर्विचार करने के बाद में सेम एडवाइस अगर राष्ट्रपति को दे दिया गया है तो वहां पर राष्ट्रपति क्या हो जाता है, इज बाउंड टू एक्ट, मतलब अब उसको करना ही पड़ेगा। ये सब चीज हमें मिल रहा है किसमें? अनुच्छेद चौहत्तर में, 74 में। इसके बाद में एक और बात इसमें क्या बोल दी गई है, the advice tendered by ministers to president shall not be enquired into any court. मतलब जो इन्होंने क्या दिया है, सलाह जो देंगे ये लोग किसको, राष्ट्रपतियों को, वह किसी भी अदालत में जांच के लिए नहीं जाएगी। ये भी आप लोगों को बोला जा रहा है किसमें, अनुच्छेद चौहत्तर में। इसके बाद में हमारे पास में अनुच्छेद पचहत्तर आ जाता है। ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा वर्तमान में, क्योंकि ये क्या बोल रहा है, मंत्रियों के संबंध में कुछ अन्य प्रावधानों के बारे में बोला जा रहा है। और इसमें बोला क्या जा रहा है, जो प्रधानमंत्री है उसकी नियुक्ति करेगा कौन, राष्ट्रपति। मतलब प्रधानमंत्री क्या होता है, क्या वो निर्वाचित होता है, क्या वो मनोनीत होता है, क्या वो नियुक्त होता है? तो प्रधानमंत्री हमेशा क्या होगा, नियुक्त होगा, अपॉइंट किया जाएगा। किसके द्वारा अपॉइंट किया जाएगा, राष्ट्रपति की, राष्ट्रपति के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा प्रधानमंत्री। और फिर इसी प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों को क्या की जाएगी, नियुक्ति की जाएगी। किसके द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा। किसके, किस पर, प्रधानमंत्री की सलाह पर की जाएगी। अब देखिए, अभी हम बोल रहे थे क्या हमारे 81 क्या हो सकते हैं, मिनिस्टर्स हो सकते हैं हमारे भारतीय सरकार में, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में, है ना। तो ये आंकड़ा हमारे पास कहां से आता है, तो इसी अनुच्छेद 75 से ही हमारे पास में आएगा। मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा की कुल सदस्य संख्या के 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए। और यह प्रावधान किससे जुड़ा है, 2003 में इक्यानवेवां संविधान संविधान संशोधन अधिनियम से ये जोड़ा गया था। मतलब नाइन्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2003 के माध्यम से ये वाला प्रावधान जोड़ा गया था, जिसमें बोला गया है कि आपका जो टोटल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में मंत्रियों की संख्या होगी वो 15 प्रतिशत से ज्यादा नहीं होगी। किसके 15 प्रतिशत से ज्यादा? क्या ये पूरे संसद भवन के जितनी भी टोटल मेंबरशिप है, सदस्यता है, उसका 15 परसेंट होगा? क्या ये राज्यसभा का पंद्रह पंद्रह प्रतिशत होगा या फिर ये लोकसभा का पंद्रह प्रतिशत होगा? तो ये होगा लोकसभा का पंद्रह प्रतिशत। मतलब लोकसभा में वर्तमान कितने हैं? पांच सौ तिरालीस, है ना, और इसका पंद्रह प्रतिशत ही क्या कर सकते हैं, मैक्सिमम हम मंत्री बना सकते हैं। और ये कुल मिलाकर के कितना हो गया, इक्यासी हो गया। ये प्रावधान कब जोड़ा गया? इक्यानबेवा संविधान संशोधन 2003। तो ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गए। कौन कौन से? आर्टिकल 74, आर्टिकल 75, है ना, साथ में आपका इक्यानबेवा संविधान संशोधन नाइन्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2003, ये सभी आप लोगों के लिए क्या हो जाते हैं, बेहद इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ठीक है, अब देखिए आगे चलते हैं। A member of either house of parliament belonging to any political party who is disqualified on the grounds of defection shall also be disqualified to be appointed as a minister. This provision was also added by 91st Constitutional Amendment Act. मतलब अगर कोई आपका <clears throat> व्यक्ति किसी भी संसद के सदस्यता से क्या कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है, किस आधार पर कि उसने दल बदल विरोधी कानून का क्या किया है, उल्लंघन किया है या फिर डिफेक्शन किया है, on the grounds of defection, तो जैसे ही वो कोई व्यक्ति क्या हो जाता है, आपका संसद का सदस्य नहीं रह जाता है, तो उसे अपॉइंटेड एज मिनिस्टर भी नहीं माना जाएगा। मतलब उसको क्या कर दिया जाएगा, मिनिस्टर होने से भी डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, या फिर ये बोला जाए ऐसे व्यक्ति को मिनिस्टर नहीं बनाया जाएगा। और ये भी कौन बता रहा है आपका, किससे जोड़ा गया, इक्यानवेवा संविधान संशोधन 2003 से ही इसे जोड़ा गया है, है ना। इसके बाद में बोला गया है मंत्री राष्ट्रपति की इच्छा पर्यंत या फिर प्रसाद पर्यंत, प्रसाद पर्यंत, प्लेजर ऑफ ऑफ प्रेसिडेंट तक काम करते हैं। मतलब राष्ट्रपति ही क्या करता है, इनका अपॉइंट करता है, इनको नियुक्त करता है मंत्रियों को, और जो मंत्री होते हैं ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत काम करते हैं। मतलब राष्ट्रपति जब चाहेगा तब वो क्या कर सकता है, किसी मंत्री को हटा सकता है, लेकिन यह उसकी स्वविवेकीय शक्ति नहीं है। ये वो कैसे करेगा, मंत्री परिषद या फिर प्रधानमंत्री की सलाह पर ही क्या करेगा, किसी मंत्री को उसके पद से हटाएगा।
केंद्रीय मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। मतलब जो सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, they are collectively responsible to Lok Sabha. अब जो हमारे देश में संसदीय व्यवस्था है, क्या व्यवस्था है? Parliamentary system, parliamentary form of government है, ये उसकी बुनियाद मानी जाती है। मतलब जो हमारा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है या फिर मंत्री परिषद है केंद्रीय, वो किसके लिए उत्तरदायी होता है? वो सामूहिक रूप से लोकसभा के लिए उत्तरदायी होते हैं। They are collectively responsible to Lok Sabha, क्योंकि वो लोग क्या होते हैं, चुन करके उन्हें, जो हम प्रत्यक्ष रूप से चुन करके कहाँ बैठाते हैं, लोकसभा में बिठाते हैं। तो हो सकता है कि मंत्री जो हैं वो लोकसभा राज्यसभा दोनों जगह से हों, लेकिन वो लोग क्या होंगे, कलेक्टिवली अगर रिस्पॉन्सिबल हैं तो किन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, वो लोकसभा के लिए। और जो हमारा संसदीय व्यवस्था है भारतीय सरकार की, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है, उसका बेसिस माना जाता है, मतलब उसका फाउंडिंग स्टोन माना जाता है किसको, इस स्टेटमेंट को। तो अगर आप लोगों से कभी ऐसा सवाल पूछा जाए कि भारतीय संविधान में संसदीय व्यवस्था की नींव किस अनुच्छेद को माना जाता है, तो वो हो जाएगा आप लोगों का अनुच्छेद क्रमांक कौन सा, 75, article 75, article 75, very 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 important. भारतीय सरकार में संसदीय व्यवस्था की नींव किसे माना जाता है, अनुच्छेद 75 को। और क्यों माना जाता है, क्योंकि इसमें बताया है केंद्रीय मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके लिए उत्तरदायी होंगे, लोकसभा के लिए उत्तरदायी होंगे। नरेंद्र दामोदर दास मोदी यानी कि हमारे भारतीय प्रधानमंत्री, इन्होंने लगातार तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री बने और इन्होंने क्या कर लिया है, पंडित जवाहरलाल नेहरू का जो एक रिकॉर्ड था उसकी बराबरी कर ली है। मतलब प्रधानमंत्री जो हमारे पंडित नवा जवाहरलाल नेहरू रहे हैं, वो एकमात्र ऐसे आपके प्रधानमंत्री रहे हैं जिन्होंने लगातार तीसरे कार्यकाल, तीन कार्यकाल में क्या किया है, अपना अपनी सेवाएं दी हैं। और साथ साथ वो तीनों ही कार्यकाल किसके रहे हैं, बहुमत की सरकार के रहे हैं। तीन कार्यकाल हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी की भी रही है, लेकिन उनका जो पहला कार्यकाल था एक वोट से उनको 16 दिन में क्या गिरा दी गई थी, उनकी सरकार गिरा दी गई थी, है ना। तो दूसरे हमारे व्यक्ति बन गए हैं कौन, नरेंद्र मोदी, जवाहरलाल नेहरू के बाद में, जिन्होंने लगातार तीसरी बार क्या किया है, कार्यकाल संभाला है प्रधानमंत्री के रूप में, और वो भी कैसे, बहुमत की सरकार का। आगे चलते हैं, जो हमारा दूसरा, यहाँ पर हमारा पहला जो टॉपिक था वो खत्म होता है, कौन सा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का या फिर मंत्री परिषद का। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है सैटेलाइट मिशन तृष्णा। ठीक है, तो अगला जो हमारा है वो है क्या, सैटेलाइट मिशन तृष्णा, है ना। क्या है इसको देख लेते हैं। यह भारत और फ्रांस का संयुक्त सैटेलाइट मिशन है, संयुक्त सैटेलाइट मिशन है जो तापमान, उत्सर्जन, मौसम पैटर्न और विकिरणों को प्रभावित करने वाले कारकों को अध्ययन करने के लिए समर्पित है। It is a joint satellite mission of India and France, India and France dedicated to study temperatures, emissions, weather patterns and factors affecting radiations. अब ये तृष्णा क्या है? Thermal infrared imaging satellite for high resolution natural resource assessment, है ना। तो इसका हिंदी को आप काट लीजिएगा। हिंदी में भी आप लोगों को क्या करना है, इसका पूरा हिंदी में ही इसको लिखना होगा। अगर आपसे तृष्णा को हिंदी में लिखना है तो आप लोग ऐसा ही लिखेंगे, thermal infrared imaging satellite for high resolution natural resource assessment. ये इसका क्या है, फुल फॉर्म है। ये क्या है, एक सैटेलाइट मिशन है। सैटेलाइट मिशन किस चीज के लिए है, आपका <clears throat> स्टडी करने के लिए, ऊष्मा कैसी है, टेम्परेचर हमारे पृथ्वी पर कैसी है, कहाँ पर एमिशंस कैसे हो रहे हैं, वेदर पैटर्न्स क्या है, फैक्टर्स अफेक्टिंग रेडिएशन, इन सभी को स्टडी करने के लिए एक सैटेलाइट मिशन है। किसके किसके साथ में किया गया है ये, ये जॉइंट एफर्ट है किसका किसका, इंडिया और फ्रांस का, यानी कि इंफ्रा, इंडिया और फ्रांस का हमारे लिए क्या है, सैटेलाइट मिशन है। अगला चलते हैं जीएनएसएस। तो ये आपका क्या है, सबसे पहले देख लेते हैं इसको। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के तहत राष्ट्रीय राजमार्ग प्रबंधन कंपनी लिमिटेड भारत में global navigation satellite system GNSS, global navigation satellite system आधारित इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रहण प्रणाली शुरू करने के लिए तैयारी कर रही है। यह पूर्ववर्ती आरएफआईडी यानी कि रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन आधारित फास्टैग की जगह लेगा और जीएनएसएस आधारित सक्षम ऑनबोर्ड यूनिट, सक्षम ऑनबोर्ड यूनिट क्या करेगा, स्थापित करेगा। यानी कि वर्तमान में जो हमारे हाईवेज में हम अपनी गाड़ियों को लेकर के जाते हैं, चाहे वो मालवाहक गाड़ी हो चाहे वो पैसेंजर गाड़ियां हो, हमको उस हाईवे को यूज़ करने के लिए क्या देना होता है, टोल टैक्स देना होता है। टोल टैक्स के कलेक्शन की एक प्रणाली हाल ही में पाँच साल चार साल पहले हमारे भारत में लागू करी गई थी, जिसको हम बोलते हैं क्या, फास्ट टैक्स, फास्ट टैक्स। और ये जो फास्ट टैग्स होते हैं ये एक कार्ड नुमा आपके संरचना होती है, जिनको क्या किया जाता है, आपकी गाड़ियों के सामने में लगे होते हैं। इसके बाद में इनके पीछे में जो काम करने वाली टेक्नोलॉजी होती है उसको, उसका नाम क्या था, आर एफ आई डी, यानी कि रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन।
रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन पर काम करते थे कौन? फास्ट टैग्स। तो जैसे ही आप क्या करते थे, <clears throat> टोल टैक्स के पास में खड़े होते थे, ऑटोमेटिकली वो पैसा कट जाता था आपका टोल टैक्स, और फिर आप वहां से निकल जाते थे। अब ये वाले सिस्टम को बंद करके क्या करने वाली है सरकार, एक नया सक्षम ऑन बोर्ड, सक्षम ऑन बोर्ड यूनिट यूनिट लगाने वाली है, जो फास्टैग की तरह ही आपकी गाड़ियों में लगेगी। लेकिन ये कौन सी टेक्नोलॉजी पर आधारित होगी? ये होगी आपका GNSS, global navigation satellite system पर आधारित होगी ये आपकी क्या, GNSS पर आधारित सक्षम ऑनबोर्ड यूनिट होगी। लगभग आपका काम उसी प्रकार का होगा, बस इसमें होगा ये कि आप जितने किलोमीटर भी चलेंगे उतने किलोमीटर चलने के लिए आपको पहले से क्या ले लेना होगा, यहाँ पर टोल टैक्स पे करना होगा। अभी ऐसा है कि अगर आपको टोल टैक्स के बगल वाले ही गांव में जाना है तो भी आपको टोल टैक्स उतना ही लगेगा। अगर आपको टोल टैक्स से 50 किलोमीटर दूर वाले गांव में जाना है तो भी टोल टैक्स उतना ही लगेगा। लेकिन इस GNSS based सक्षम के आने के बाद में आप जितने किलोमीटर चलेंगे उतने किलोमीटर का आपको क्या देना होगा, टोल टैक्स देना होगा। तो ये हमारे लिए एक फायदा हो जाएगा, है ना। और आपके current affairs में तो बना ही हुआ है, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम उपयोगी है, ठीक है। <clears throat> इसके बाद में हम देखते हैं ब्रिक्स के बारे में। वर्तमान में ब्रिक्स भी हमारा चर्चा में बना रहा है, क्यों रहा है देखते हैं। ब्रिक्स में विदेशी मंत्रियों की या फिर ब्रिक्स सदस्यों के विदेश मंत्रियों ने 2023 में मिस्र, ईरान, यूएई, सऊदी अरब और इथियोपिया को जोड़ने के लिए ब्रिक्स का विस्तार किए जाने के बाद अपनी पहली बैठक आयोजित की है। मतलब Egypt, Iran, UAE, Saudi Arabia और इथियोपिया जब 2023 में जुड़े हैं, इसके बाद से ब्रिक्स का एक्सपेंशन हुआ था, उसके बाद से पहली बार ब्रिक्स के जो विदेशी मंत्री हैं उनकी एक क्या हुई है, बैठक हुई है। इसलिए ब्रिक्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। <clears throat> अब ये जो देश हैं आपके, Egypt, Iran, UAE, Saudi Arabia और इथियोपिया, इन्होंने आधिकारिक तौर पर घोषणा कर दी थी 2023 में कि ये ब्रिक्स ज्वाइन कर रहे हैं। लेकिन इन्हें ज्वाइन कब कराया गया है? फर्स्ट जनवरी 2024 को। मतलब 1 जनवरी 2024 से ये लोग क्या हो गए हैं, BRICS plus five, BRICS plus five हो गए हैं, ये ब्रिक्स प्लस फाइव हो गए हैं ना, एक दो तीन चार और पांच। तो ये कब से हो गए हैं? 1 जनवरी 2024 से। अभी हाल फिलहाल में इन लोगों का क्या हुआ है, विदेश मंत्रियों की मीटिंग हुई है। अब ब्रिक्स क्या है इसको देख लेते हैं। BRICS is an acronym for grouping of world's leading emerging economies.
Leading emerging economies namely Brazil, Russia, India, China, South Africa. The BRICS Leader Summit is convened annually. The 15th BRICS Summit was hosted by South Africa in 2023 and Russia will host the 16th BRICS Summit in October 2024. मतलब ब्रिक्स क्या है, ये क्या बताना चाह रहा है? ब्रिक्स दुनिया की अग्रणी उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं अर्थात ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका का एक क्या है, समूह का संक्षिप्त नाम है, है ना। इसके बाद में जो ब्रिक्स के नेता हैं उनका शिखर सम्मेलन प्रति वर्ष कराया जाता है, जिस कड़ी में पंद्रहवां जो आपका ब्रिकर ब्रिक्स का शिखर सम्मेलन था वो 2023 में उसकी मेजबानी किसने की थी? साउथ अफ्रीका ने की थी। जबकि अभी अक्टूबर 2024 में फिर से होने वाला है सोलहवां ब्रिक्स सम्मेलन, उसकी मेजबानी कौन करने वाला है? रशिया करने वाला है। तो आप लोगों से हाल ही में डायरेक्टली ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ब्रिक्स प्लस फाइव का गठन कब हुआ? तो जैसे ही आप लोगों से पूछ रहा है ब्रिक्स प्लस फाइव का गठन कब हुआ, तो वहां पर आप लोगों का जवाब हो जाएगा क्या, एक जनवरी 2024 को। फिर आप लोगों से पूछेगा ब्रिक्स प्लस फाइव में कौन कौन से देश शामिल हैं, तो एक तो Brazil, Russia, India, China, South Africa है, और बाकी जो बचे फाइव हैं इनमें कौन कौन है? इजिप्ट है, ईरान है, यूएई है, सऊदी अरेबिया है और इथियोपिया है। तो ये हो जाएगा आपका ब्रिक्स प्लस फाइव। फिर आप लोगों से पूछेगा कि ब्रिक्स का सोलहवां सम्मेलन कहाँ होने वाला है, ब्रिक्स का सोलहवां शिखर सम्मेलन या फिर एनुअल मीट कहाँ होने वाला है, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए कहाँ होगा, रशिया में होगा। और पंद्रहवां कहाँ हो चुका है, तो ये आपका साउथ अफ्रीका में हुआ है। ठीक है, इतना हम लोगों को क्या है क्लियर होना चाहिए। इस समूह का गठन पहली बार अनौपचारिक रूप से सन 2006 में किया गया था। अनौपचारिक मतलब अनऑफिशियली कब हुआ था ये? दो हज़ार छह में हुआ था। कब? वहां पर रूस में क्या चल रहा था? रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में जी एट, यानी कि अब जो जी सेवन हो गया है उसमें उस उस समय वो जी एट हुआ करता था। रशिया भी उसमें क्या था, शामिल था, इसलिए उसे जी एट कहा जाता था। जी एट की क्या हो रही थी, समिट हो रही थी 2006 में रशिया के सेंट पीटर्सबर्ग में, और वहीं पर ही साइड लाइंस में क्या किया गया, <clears throat> ब्रिक्स का एक सम्मेलन या फिर अनौपचारिक रूप से क्या कर लिया गया, एक बार गठन कर दिया गया था। लेकिन फाइनली इसका एक्चुअल गठन कब किया गया, आ, 2009 में। 2009 में the inaugural BRICS summit took place in ये क्या रशिया। रशिया में ही क्या किया गया 2009 में इसका एक्चुअल इनॉग्रल मीटिंग चालू किया गया था और साउथ अफ्रीका इसको ज्वाइन करने बाद में ज्वाइन किया है साउथ अफ्रीका। शुरुआत में ये BRIC Brazil, Russia, India और चाइना, इन चारों का क्या था एक गठन बनाया गया था जिसे 2010 में साउथ अफ्रीका ने ज्वाइन किया। तो आप लोगों के लिए ये सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ब्रिक्स को सबसे पहली बार कब गठन किया गया था? अनौपचारिक रूप से 2009 को 2006 में किया गया, औपचारिक रूप से 2009 में किया गया। शुरुआत में इसमें केवल चार देश थे, कौन कौन से? BRIC यानी कि ब्राजील, रशिया, इंडिया और चाइना। बाद में इसे जोड़ दिया गया किसे? साउथ अफ्रीका को, है ना। और कब जोड़ा गया? 2010 में। 2010 में साउथ अफ्रीका के जुड़ने के बाद में यहाँ पर 2024 में फिर चार जुड़ गए हैं, है ना, पांच जुड़ गए हैं। तो ये फाइनली अब क्या हो गया है? ब्रिक्स प्लस फाइव हो गया है। आगे देखते हैं, ब्रिक्स का जो छठवां सम्मेलन रहा है, जो फोर्टालेजा, फोर्टालेजा में क्या हुआ था? छठवां सम्मेलन हुआ था ब्रिक्स का। वहां पर न्यू डेवलपमेंटल बैंक की क्या गई की गई थी, नींव रखी गई थी। एक्स्ट्रा फैक्ट है, अगर याद रख सकते हैं तो याद रख लीजिएगा, है ना। तो ब्रिक्स के कौन से सम्मेलन में न्यू डेवलपमेंटल बैंक की स्थापना की गई थी? यह है आपका छठवां ब्रिक्स का सम्मेलन। कहाँ हुआ था? ये फोर्टालेजा में हुआ था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। जी सेवन का वर्तमान में समिट हो रहा है कहाँ पर? इटली में, जहाँ की बहुत ही खूबसूरत तस्वीरें हम सभी को सोशल मीडिया पर भी देखने मिल रही हैं, है ना। टीम मेलोडी के रूप में हमें देखने मिल रही हैं क्या? जी सेवन की बहुत सुंदर तस्वीरें। यहाँ पर हमारे पास में <clears throat> जो इंफॉर्मेशन है उसको हम देख लेते हैं। हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है। जी सेवन का वर्तमान 2024 में जो सबमिट हो रहा है वो कहाँ पर हो रहा है? वो हो रहा है इटली में। और ये कब से कब तक हो रहा है? 13 से 15 जून 2024 तक हो रहा है। और ये जो सम्मेलन है ये जी सेवन जो ग्रुप है उसका पांच पचासवां वर्षगांठ मनाने का एक क्या है, रिमेम्बरेंस डे है, यानी कि पचासवीं एनिवर्सरी को मार्क कर रहा है इस बार का जो जी सेवन का सबमिट है वो, ठीक है। अब जी सेवन क्या है इसको देख लेते हैं। It is a group of most developed and advanced economies of the world, मतलब सबसे ज्यादा विकसित और सबसे ज्यादा उन्नत अर्थव्यवस्थाओं का समूह है। यानी कि कौन कौन? France, Germany, Italy, France, Germany, Italy, United Kingdom, Japan, United States और कनाडा। तो पहले ये क्या हुआ, कनाडा इसमें शामिल नहीं था, है ना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं।
तो ये क्या है, सबसे ज्यादा विकसित और सबसे ज्यादा उन्नत अर्थव्यवस्थाओं का एक समूह है। कौन कौन है इसमें, फिर से देख लीजिए, France, Germany, Italy, United Kingdom, Japan, United States और कनाडा, जितने हैं इसमें क्या जी सेवन में शामिल। अब the leaders of important international organisations like European Union, International Monetary Fund, World Bank and United Nations are also invited in its summit. Summits are held annually and hosted on a rotational basis. मतलब जो आपका अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के नेता हैं, जैसे यूरोपीय संघ के, आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के, विश्व बैंक के और संयुक्त राष्ट्र जैसे महत्वपूर्ण अंतर अंतर्राष्ट्रीय जो संगठन है उनके नेताओं को भी क्या किया जाता है, इसमें बुलाया जाता है। ठीक है, अब देखिए थोड़ा सा इतिहास देख लेते हैं जी सेवन का, हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि ये 50 साल, 50वीं अपनी एनिवर्सरी मना रहे हैं। कौन? जी सेवन। तो बहुत ज्यादा चांस है कि इस बार जी सेवन से आप लोगों को सवाल देखने को मिलेंगे आपके विभिन्न परीक्षाओं में, है ना। तो इसका इतिहास देख लेते हैं। G seven originally began as the group of six, मतलब जी सिक्स के रूप में छह देशों का ये गठबंधन के रूप में 1975 में क्या हुआ, अस्तित्व में आया। 1975 में क्या हुआ, ये एक अस्तित्व में आया। उस समय इसमें कौन कौन थे? United Kingdom, France, Italy, Japan, United Kingdom, United States और जर्मनी। यानी कि यहां पर कौन नहीं है, यहां पर कनाडा शामिल नहीं था। शुरुआती जो इसके संस्थापक देश हैं उसमें कनाडा शामिल नहीं था। कौन कौन थे? United States, United Kingdom, Japan, Italy, Germany और फ्रांस। इतने देशों ने मिलकर के 1975 में जी सिक्स की क्या की गठन किया था। अब इनका उद्देश्य क्या था? इसका प्राथमिक उद्देश्य था मुद्रास्फीति और वैश्विक मंदी जैसे महत्वपूर्ण आर्थिक मुद्दों का समाधान करना, जो 1973-74 में पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन के तेल प्रतिबंध के बाद में उत्पन्न हुए थे। मतलब 1973-74 में पेट्रोलियम निर्यातक जो देश रहे हैं उन्होंने अपने तेलों में क्या किया था, तेल का जो आ, आदान प्रदान था उसमें क्या कर दिया था, प्रतिबंध लगाना शुरू कर दिया था, जिसके कारण वैश्विक स्तर पर क्या हो गई थी, मुद्रास्फीति हो गई थी और क्या हो गई थी, वैश्विक मंदी जैसी व्यवस्थाएं या फिर चीजें हमें देखने मिल रही थी। और इनसे ही लड़ने के लिए या फिर इनसे उबरने के लिए क्या किया गया था, इस जी सिक्स का गठन किया गया था। 1976 में ही संभावनाओं को देखते हुए कनाडा ने क्या कर लिया, इसमें अपना मेंबरशिप ले लिया। Canada joined the group in 1976 leading to its transformation into G seven. तो ये जी सिक्स कब बना, 1975 में। ये जी सेवन हो गया कब, 1976 में। किसको मिला करके, कनाडा को मिला करके।
और ये सबको देखते हुए रशिया ने भी उन्नीस सौ संतानवे में इसकी सदस्यता ले ली। 1997 में, लगभग 20 साल बाद रशिया ने भी इसकी क्या कर ली, सदस्यता ले ली, है ना। तो विस्तार कैसे हुआ इसका? 1976 में में शामिल हो गए कौन? कनाडा जी सेवन में रूपांतरित हो गया। उन्नीस सौ संतानवे में शामिल हुआ कौन? रशिया। और ये अस्थायी रूप से जी एट हो गया। लेकिन सन 2014 में, सन 2014 में रशिया ने क्रीमिया के ऊपर क्या कर दिया, हमला करके क्रीमिया को अपने कब्जे में ले लिया। और जैसे ही उसने क्रीमिया को कब्जे में लिया, इस जी सेवन के या फिर जी एट के ग्रुप से इसे निकाल दिया गया रशिया, और फिर ये अपने वर्तमान स्वरूप यानी कि जी सेवन में वापस से तब्दील हो गया। कैसे? रशिया को निकालने के बाद। ठीक है, तो जो वर्तमान जी सेवन का स्वरूप है वो उसको कब प्राप्त हुआ? तो ये इसे प्राप्त हुआ सन 2014 में, जब रशिया ने क्रीमिया के ऊपर अपना क्या अधिकार स्थापित कर लिया और इसके कारण जी सेवन से इसे क्या कर दिया गया, निकाल दिया गया। ठीक है, 1981 से यूरोपीय संघ जी सेवन बैठकों में शामिल हो रहा है, जिसका प्रतिनिधित्व यूरोपीय परिषद और यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष करते हैं। यूरोपीय संघ समूह के काम में भाग लेता तो है, लेकिन इसके पास बारी बारी से अध्यक्षता नहीं होती है। यानी कि जो यूरोपियन यूनियन है वो 1981 से क्या कर रहा है, ये जो आपका जी सेवन है इसके सारी मीटिंग्स में भाग ले रहा है, लेकिन इसकी जो आपकी अध्यक्षता होती है वो ऑन अ रोटेशनल बेसिस होती है, बारी बारी से साल दर साल होती है। तो ये जो आपकी अध्यक्षता है ये बस नहीं मिलती है किसे, यूरोपियन यूनियन को, बाकी वो उसके सभी क्या होते हैं, मीटिंग्स में भाग जरूर लेता है। अब हमारे पास में कुछ क्या है, आ, ऐसे व्यक्ति हैं जो हाल फिलहाल में चर्चा में बने हुए हैं या फिर समाचार में बने हुए हैं, उनके बारे में हम देख लेंगे। सबसे पहले हैं lieutenant general Upendra Dwivedi. Lieutenant general Upendra Dwivedi has been appointed as the new military chief, new army chief of Indian military. मतलब जो थल सेना है, भारतीय थल सेना, उसके प्रमुख बनाए गए हैं कौन? लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी। और ये किसकी जगह लेंगे? ये जगह लेंगे आपके मेजर मनोज पांडे की जगह लेंगे। दूसरी जो हमारे पास में व्यक्तित्व है वो है अनामिका बी राजीव। अब ये अनामिका जो है ये आपके इंडियन नेवी की पहली विमेन हेलीकॉप्टर पायलट बन गई है। मतलब भारतीय नेवी की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट बन गई है कौन? Anamika B Rajeev. Very very important.
ये दोनों ही बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। एक है आपके कौन, लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी, और दूसरी है आपके पास में अनामिका बी राजीव। उपेंद्र द्विवेदी को थल सेना का प्रमुख बनाया गया है। अनामिका क्या बन गई है, पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट बन गई है किसकी, भारतीय नेवी की। इसके बाद में हमारे पास में आ जाते हैं तीसरे व्यक्ति जो है विलियम एंडर्स। हाल ही में विलियम एंडर्स का क्या हुआ है, निधन हो गया है। और ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने अपोलो 8 मिशन जो 1968 में नासा द्वारा भेजा गया था, जो कि एक मानव रहित क्या था आपका चंद्र मिशन था आपका नासा का, उसका क्या रहे हैं ये, उसके एक सदस्य रहे हैं, ठीक है। मतलब उसको लॉन्च करने में उसके ये क्या रहे हैं, एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका इन्होंने निभाई है, ठीक है। तो अपोलो 8 मिशन कब भेजा गया था नासा द्वारा, 1968 में, और उसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले कौन रहे हैं, विलियम एंडर्स रहे हैं। वर्तमान में इनकी क्या हो गई है, मृत्यु हो गई है। हमारे एग्जाम से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट ये है कि नासा का पहला मानव रहित जो आपका चंद्रयान था उसका नाम क्या था, तो उसका नाम था क्या, अपोलो 8 मिशन, अपोलो 8। और इसे कब लॉन्च किया गया था, 1968 में, और कहां से किया गया था, तो केप कैनेडी से इसे लॉन्च किया गया था। अगले जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं वो हैं गुलवीर सिंह। भारत के गुलवीर सिंह ने क्या किया है, नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है। <clears throat> नया क्या बनाया है, राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है। और किसमें बनाया है इसने, 5000 मीटर रनिंग में, 5000 मीटर यानी कि 5 किलोमीटर की रन में इन्होंने क्या बनाया है, राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है। और कितने मिनट में इन्होंने खत्म कर दिया, पांच हजार किलो, पांच हजार मीटर इन्होंने 13 मिनट और अट्ठारह दशमलव बयानवे सेकेंड्स में खत्म कर दिया है। और ये रिकॉर्ड इन्होंने कहाँ बनाया है, पोर्टलैंड के ट्रैक फेस्टिवल हो रहा था, पोर्टलैंड में ट्रैक फेस्टिवल हो रहा था, वहां इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया है। और he also holds the national record for 10,000 metres, मतलब 10,000 मीटर की रनिंग रेस में भी इनका क्या है, राष्ट्रीय रिकॉर्ड यही रखते हैं। और इन्होंने 10,000 मीटर कितने मिनट में खत्म किया था, 27 मिनट और इकचालीस दशमलव इक्यासी सेकेंड्स में खत्म किया था। ये है कौन आपके, गुलवीर सिंह। तो इसके बाद में हमारे पास में है रामोजी राव। भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के बहुत बड़े नाम रामोजी राव का हाल ही में निधन हो गया है। इन्होंने भारत में रामोजी फिल्म सिटी बनाई है, जो पूरे विश्व का सबसे बड़ा फिल्म सिटी होने का Guinness book of world record रखता है, है ना। यानी कि पूरी दुनिया का सबसे बड़ा ऐसा जगह है जहां पर एक साथ कम से कम 20 मूवीज की क्या हो सकती है, शूटिंग हो सकती है। 1996 में लगभग इन्होंने क्या किया था, इस रामोजी फिल्म सिटी की नींव रखी थी। इन्होंने ये एक अप, इनका विजन था कि अलग अलग जगहों में जा कर के साइट सिलेक्शन करना और वहां पर मूवी का शूट करना बहुत कठिन होता है, तो क्यों ना हम एक वन स्टॉप सॉल्यूशन दे दें जहां पर व्यक्ति अपनी स्क्रिप्ट लेकर के आए और मूवी लेकर के जाए। इस उद्देश्य से इन्होंने क्या किया था, <clears throat> रामोजी फिल्म सिटी की नींव रखी थी और उसे Guinness book of world record में जगह मिल गई है कि दुनिया का सबसे बड़ा क्या है, वो फिल्म सिटी है। इसके साथ साथ इनके उत्कृष्ट कार्यों को सराहते हुए भारत सरकार ने इन्हें सन 2016 में पद्म विभूषण, जो दूसरा सबसे ऊंचा हमारा क्या है सिविलियन अवार्ड है, उससे सम्मानित किया था। कब? सन 2016 में। और ये बहुत सारे बिजनेसेस ऑपरेट करते थे, जैसे नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज ये ऑपरेट करते थे, हॉस्पिटैलिटी के बिजनेस ये क्या करते थे, ऑपरेट करते थे। कुल मिलाकर के एक बहुत बड़े बिजनेसमैन थे और इनका निधन हो गया है वर्तमान में। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि रामोजी फिल्म सिटी को क्या मिला हुआ है, Guinness book of world record में उसका नाम है दुनिया के सबसे बड़े फिल्म सिटी होने के रूप में। और दूसरा, रामोजी राव को सन 2016 में क्या किया गया था, भारत का दूसरा सब सर्वोच्च सर्वोच्च आपका पुरस्कार दिया गया था, वो कौन सा है, पद्म विभूषण से नवाजा गया था। ये दोनों चीजें हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, अब हम देख लेते हैं कुछ हमारे ऐसे समसामयिकी जो हमारे स्पोर्ट्स से संबंधित है या फिर खेल से संबंधित है, जिसमें सबसे पहला है फ्रेंच ओपन। हाल ही में फ्रेंच ओपन के फाइनल्स क्या किए गए हैं, ऑर्गेनाइज कराए गए हैं। ये जो फ्रेंच ओपन था इसका 123वां संस्करण था, 123rd संस्करण था किसका, फ्रेंच ओपन का। और 2024 में जो फ्रेंच ओपन था वो कौन जीता है, इसको इसको जीतने वाला कौन है आपके, वहां से पहले थोड़ा सा इंफॉर्मेशन है। 2024 फ्रेंच ओपन एक ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है, ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट है। साल में चार बड़े टूर्नामेंट होते हैं टेनिस के जिन्हें ग्रैंड स्लैम्स बोला जाता है। उनमें से एक है कौन सा आपका, फ्रेंच ओपन, जो आउटडोर क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। आउटडोर क्ले कोर्ट पर खेलने जा खेला जाने वाला कौन सा ग्रैंड स्लैम है, फ्रेंच ओपन है। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है। यह 26 मई से शुरू होकर के 9 जून 2024 तक पेरिस के आ, पेरिस जो फ्रांस में स्टेट रोलैंड गैरोस, स्टेड रोलैंड गैरोस नामक जगह पर क्या किया गया है, खेला गया है, है ना। तो आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि ऐसा कौन सा ग्रैंड स्लैम है जिसे स्टेड रोलैंड गैरोस के नाम से भी जाना जाता है। तो ये कौन सा है, फ्रेंच ओपन है। ये कौन से कोर्ट पे खेला जाता है, क्ले कोर्ट पर खेला जाता है, है ना, आउटडोर क्ले कोर्ट पर खेला जाता है ये, ठीक है। अब इसको जीतने वाले कौन है, जो मेंस सिंगल या फिर पुरुष एकल का खिताब है उसे जीतने वाले कौन है, स्पेन के कार्लोस अल्कराज, और इन्होंने पहली बार फ्रेंच ओपन जीता है। और वहीं जो विमेन सिंगल्स है उन्हें जीतने वाली कौन है, पोलैंड की ईगा स्वाइतेक हैं, और इन्होंने तीन बार इसे क्या जीत लिया है, तीसरी बार इनके हैट्रिक हो गई है ये क्या, फ्रेंच ओपन जीतने की, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। इवेंट एवरी ईयर, जैसा कि हम देख रहे थे ग्रैंड स्लैम्स जो हैं वो चार मेजर टूर्नामेंट्स है किसकी, टेनिस की, और ये चक्रानुसार क्या होती है, साल में खेले जाते हैं, मतलब इनका एक पर्टिकुलर ऑर्डर होता है जिसमें ये खेले जाते हैं। सबसे पहला होता है आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन, दूसरा होता है आपका फ्रेंच ओपन, तीसरा होता है विंबलडन ओपन और चौथा होता है यूएस ओपन। आप लोगों से आप लोगों के एग्जाम में इसको इस क्रम में जमाने के लिए पूछा जाता है। दो तरीके से पूछा जाता है, एक आपसे पूछा जाता है कि साल में होने वाले ग्रैंड स्लैम्स को पहले से अंतिम तक आप उनको जमाइए, या फिर दूसरा इनसे पूछा जाता है कि इन खेलों के उद्भव होने के आ, सन के हिसाब से, इन खेलों के उद्भव होने के सन के हिसाब से इनको क्या करें आप लोग, पहले से आखिरी की ओर जमाएं। मतलब जिस सन में सबसे पहले जो खेल खेला गया उसको पहले रखेंगे और पहला खेल बाद में खेला गया उसको बाद में रखेंगे। तो जो साल के ग्रैंड स्लैम्स हैं वो कैसे होते हैं, A F W U, A F W U यानी कि ऑस्ट्रेलिया, फ्रेंच, विंबलडन और यूएसए। जबकि इनके शुरुआती सन के हिसाब से अगर हम इसको देखें कि कौन सा पहले शुरुआत हुआ कौन सा बाद में शुरुआत हुआ, तब ये हो जाता है डब्ल्यू यू ए एफ, यानी कि विंबलडन सबसे पहले शुरू हुआ था, फिर यूएस शुरू हुआ। विंबलडन मेरे ख्याल से 1877 में शुरू हुआ था या 1887 में, फिर अठारह सौ तिरानवे के आसपास आपका यूएस शुरू हुआ, 1907 में आपका ऑस्ट्रेलिया शुरू हुआ और 1927 के लगभग आपका फ्रेंच ओपन शुरू हुआ था। डेट हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सन कब हुआ था, मेन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि ये कैसे हम लोग पहले कौन सा हुआ था और बाद में कौन सा हुआ था उसको हम कैसे जमाएंगे, ठीक है। दूसरा हमारे पास में आ जाते हैं ICC player of the month मई 2024 घोषित किया गया है, मतलब इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल द्वारा मई महीने के प्लेयर ऑफ द मंथ घोषित किए गए हैं। और ये कौन कौन है, ये है आपके गुडाकेश मोती और ये वेस्ट इंडिया से हैं, और आपका चमारी अट्टापट्टू जो श्रीलंका से हैं। इन दोनों को प्लेयर ऑफ द मंथ मई घोषित किया गया है। इसके बाद में हमारे पास एटीपी 100 चैलेंजर टूर्नामेंट है। भारतीय टेनिस खिलाड़ी सुमित नागल ने जर्मनी में आयोजित जर्मनी में आयोजित इस टूर्नामेंट में जीत हासिल की है। यह उनका छठवां एटीपी चैलेंजर खिलाफ खिताब था। वेरी इंपॉर्टेंट। तो क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्टली पूछेगा, सुमित नागल जो है ये किस खेल से संबंधित हैं? तो आप लोगों को पता होना चाहिए ये किससे संबंधित हैं, टेनिस से संबंधित हैं। और इन्होंने एटीपी का चैलेंजर टाइटल छठवीं बार जीत लिया है। वर्तमान में जो जर्मनी में होने वाला आपका 100 चैलेंजर टूर्नामेंट था एटीपी द्वारा कंडक्ट कराया जाने वाला, उसे भी इन्होंने जीत लिया है। ये कौन है आपके? सुमित नागल है। इसके बाद में हमारे पास में आ जाती हैं ऑस्ट्रेलिया की तैराक, और इनका नाम है एरियान, एरियान टिटमस। एरियान टिटमस नामक एक हमारे पास में कौन है, स्विमर है जो ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करती हैं। इन्होंने ओलंपिक के क्वालिफायर मैच में क्या किया है, वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है विमेन 200 मीटर फ्री स्टाइल में, मतलब महिला 200 मीटर फ्री स्टाइल तैराकी में इन्होंने विश्व रिकॉर्ड बनाया है। किन्होंने? एरियान टिटमस, जो कहाँ से है, ऑस्ट्रेलिया की एक क्या है, तैराक है या फिर स्विमर है। और फाइनली हमारे पास में आ जाता है अमेरिका, और अमेरिका हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है स्पोर्ट्स से क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो है 2024 का, इसमें पहली बार stop clock rule, stop clock rule को क्या किया गया था, इंट्रोड्यूस किया गया था। और ये स्टॉप क्लॉक रूल क्या है, इस स्टॉप क्लॉक रूल के अकॉर्डिंग जो बॉलिंग करने वाली टीम है उसे एक ओवर की समाप्ति पर अगले ओवर को एक मिनट के अंदर अंदर यानी कि 60 सेकंड के अंदर अंदर शुरू करना है। अगर वो ऐसा नहीं कर पाती है तो उन्हें एक बार वार्निंग दी जाएगी, दूसरी बार वार्निंग दी जाएगी, लेकिन अगर तीसरी बार भी वो इस स्टॉप क्लॉक नियम का उल्लंघन करती है तो उन्हें पांच न, पांच नंबर्स का या फिर पांच रनों की क्या देनी होगी, पेनल्टी देनी होगी। मतलब जो बैटिंग टीम होगी उन्हें पांच उनके रन्स क्या कर दिए जाएंगे, जोड़ दिए जाएंगे। और अमेरिका जो है वो ऐसा पहला देश बन गया है जिसे स्टॉप क्लॉक रूल के माध्यम से क्या दिया गया है, पांच रनों का पेनल्टी से <clears throat> पेनल्टी देना पड़ा है। और उसे देना पड़ा है 13 जून 2024 को भारत के अगेंस्ट में जो मैच खेला जा रहा था, भारत और अमेरिका के बीच में जो मैच खेला जा रहा था, वहां पर बिल्कुल निर्णायक समय पर ये क्या हुआ, इन्हें इस पांच रनों की क्या देने पड़ गई है, पेनल्टी देनी पड़ गई है। तो पहला टीम और एकमात्र टीम अभी की कौन है जिसे स्टॉप क्लॉक रूल से पेनल्टी देना पड़ा है, तो वो है आपका अमेरिका। क्या है थोड़ा सा देख लेते हैं। Stop clock rule mandates that the fielding side must start an over within 60 seconds of completion of previous overs. मतलब <clears throat> स्टॉप क्लॉक नियम के अनुसार क्षेत्र रक्षण करने वाली टीम को पिछले ओवर के पूरा होने के 60 सेकंड के भीतर अगला ओवर शुरू करना होगा। 60 सेकंड की गिनती मैदान पर लगी इलेक्ट्रॉनिक घड़ी पर दिखाई जाएगी और तीसरा अंपायर, तीसरी अंपायर घड़ी के शुरू होने का समय तय करेगी। The counting of 60 seconds will be displayed on an electronic clock on the ground and third umpire will decide the starting of time of clock. यदि से क्षेत्र रक्षण करने वाली टीम 60 सेकंड की समय सीमा में चूक जाती है तो दो चेतावनियां जारी की जाएंगी तथा उसके बाद प्रत्येक घटना के लिए पांच रन का जुर्माना लगाया जाएगा, जो अभी हमने देखा। कुछ एक्सेप्शंस हैं, मतलब कुछ एक ऐसी कंडीशंस है जहां पर ये स्टॉप क्लॉक नियम को अपवाद माना जाएगा। जब ओवरों के बीच में कोई नया बल्लेबाज विकेट पर आता है, यानी कि जब कोई नया बैटर दो ओवर के बीच में अपना बैटिंग करने आ रहा है, उस टाइम पर यहाँ पर स्टॉप क्लॉज के नियम को क्या किया जाएगा, एक्सेप्शन माना जाएगा, मतलब 60 सेकंड से ज्यादा का यहाँ पर समय दिया जाएगा। फिर दूसरा इसमें अपवाद होगा जब एक आधिकारिक ड्रिंक्स अंतराल घोषित किया गया है, मतलब ऑफिशियल क्या होगा, ड्रिंक्स इंटरवल कॉल्ड अपॉन रहेगा, उस टाइम पर भी इसको एक्सेप्शन दिया जाएगा। तीसरा, अगर umpire have approved the on field treatment of an injury to batter और फील्डर, मतलब कोई भी अगर खिलाड़ी क्या हो गया है, इंजरी हो गई है उसको, और अंपायर ने क्या किया है, ऑन फील्ड उसके ट्रीटमेंट के लिए अलाउ किया है और वो समय दो ओवर्स के बीच का समय है, तो वहां पर ये 60 सेकेंड्स को कैलकुलेट नहीं किया जाएगा। और चौथा, अगर the time lost is for any circumstances beyond the control of fielding team, मतलब अगर फील्डिंग जो टीम है उसके कंट्रोल से बाहर की कोई ऐसी चीज है जिसके कारण वो टाइम लॉस्ट हो रहा है दो मैचेस के बीच में, तो वहां पर भी इन्हें रियायत दी जाएगी। यहां पर खत्म होता है हमारा नेशनल और इंटरनेशनल वे सभी समसामयिकी जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहे हैं। कब? जून के दूसरे हफ्ते में। कल हम इसके ऊपर आधारित आप लोगों के लिए एमसीक्यू लेकर के आएंगे। तब तक आप लोग इस वीडियो को देख लेंगे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे ताकि कोई भी वीडियो आप लोगों से मिस ना हो। और टेस्ट सीरीज के लिए आप लोग हमारे <clears throat> दिए हुए नंबर्स पर भी क्या कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर हमारे सेंटर्स पर आकर के आप लोग वॉक इन करके भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.